डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय के तत्वाधान में आयोजित किसान मेले में किसानों की उपज की प्रदर्शनी लगाई गई। सोमवार से शुरू हुआ ये किसान मेला तीन दिनों तक चलेगा। मंत्री महेश्वर हजारी और विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर रमेश चंद्र श्रीवास्तव ने दीप प्रज्वलित कर मेले का उद्घाटन किया। मंत्री ने पैदावार बढ़ाने की दिशा में किसानों को प्रशिक्षण देने पर जोर दिया। इसके लिए उन्होंने विश्वविद्यालय के कुलपति का आभार जताया। मंत्री ने मेले में लगाए गए विभिन्न स्टॉलों का भी निरीक्षण किया।
किसान और ज़्यादा से ज़्यादा लाभान्वित होंगे और हर चीज़ के देखे हैं मतलब जितने भी दलहन हो, मकई हो और सब्जी का भी एक से एक चीज़ नया वैरायटी आया है, उसको किसान को केवल केवल सीखना है किस तरह से इसको हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा उपज बढ़ावे खेत में, जो हमारा लाभ बढ़े।
हमारा देश कृषि प्रधान देश है। ऐसे में जब अन्नदाता किसान सुखी रहेंगे तो पूरा देश खुशहाल रहेगा। समय समय पर पैदावार बढ़ाने के लिए किसानों को प्रशिक्षित किया जाना चाहिए। ओंकार अवामी के लिए समस्तीपुर से राजकिशोर की रिपोर्ट। उत्तर बिहार में कहर का पर्याय बन चुके चमकी बुखार और जापानी इंसेफ्लाइटिस से निपटने के लिए प्रशासन अभी से कमर कस चुका है। मुजफ्फरपुर के डीएम ने तमाम संबंधित अधिकारियों को इससे जुड़े दिशा निर्देश दिए। बता दें कि जिलाधिकारी आलोक रंजन घोष की अध्यक्षता में एईएस और जेई पर हुई कोर कमेटी की एक बैठक की गई। बैठक में उप विकास आयुक्त के साथ ही जिला परिषद की अध्यक्षा, नगर आयुक्त, civil surgeon, medical college Muzaffarpur के शिशु रोग विशेषज्ञ भी मौजूद रहे। इस महामारी से निपटने के लिए कर्मचारियों को प्रशिक्षित करने के साथ ही इससे बचाव के लिए लोगों में जागरूकता अभियान चलाने पर जोर दिया गया।
कि आप लोग अवगत हैं कि अब विगत वर्ष की तुलना में काफ़ी सुविधाओं की में इम्प्रूवमेंट हो चुकी है। एक मैटरनल एवं चाइल्ड हेल्थ का अस्पताल जो है वहाँ पे नया बन चुका है, जहाँ पर लगभग सौ बेडेड फैसिलिटी है। इसके अतिरिक्त पीआईसीयू भी बड़े युद्ध स्तर में इसकी तैयारी चल रही है और अपेक्षा है कि अप्रैल के अंतिम सप्ताह तक वो भी बनकर तैयार हो जाएगा और हम लोग वैसे अपेक्षा कर रहे हैं कि एक भी वैसा केस ना आए, अगर आए तो ट्रीट होकर चला जाए, एक भी कैजुअलिटी ना हो। लेकिन अगर ऐसी कोई स्थिति उत्पन्न होती है तो उसको निपटने के लिए आवश्यक तैयारियां जो अस्पताल स्तर पर हैं, जो नया पीएसयू बनना है इत्यादि बन के तैयार हो जाएगा।
चमकी बुखार और जापानी इंसेफ्लाइटिस उत्तर बिहार के साथ ही यूपी के कुछ जिलों में लगातार कहर बरपाता रहा है। हजारों बच्चे असमय इस बीमारी की भेंट चढ़ चुके हैं। ऐसे में इस महामारी से निपटने की दिशा में जिला प्रशासन का यह प्रयास सराहनीय है। ओंकार अवामी के लिए मुजफ्फरपुर से अभय कुमार श्रीवास्तव की रिपोर्ट।